तो है गाइस, मैं आप सभी को स्वागत करता हूँ मेरे चैनल पर। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं syncom FORMULATIONS स्टॉक के बारे में कि अभी आप लोग को इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, और साथ ही जो ऑलरेडी इन्वेस्ट करके रखा है इसमें तो उन लोगों को अभी क्या करना चाहिए। तो मैं आप लोग को इसका कुछ गुड न्यूज़ और कुछ बैड न्यूज़ भी देने वाला हूँ, तो इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए। और साथ ही दोस्तों आप लोग को ऐसे ही बेहतरीन वीडियो पाने के लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर मैं आप लोग को एकदम से सिंपल से बोलूँ तो ये बेसिकली एक फार्मा का कंपनी है जो मैन्युफैक्चर करता है हेल्थ प्रोडक्ट्स। तो इसका जो टच आप लोग बोल सकते हैं कि 15 प्लस कंट्री के साथ है और इसका ऑलरेडी 400 प्रोडक्ट्स रजिस्टर किया गया है। तो चलिए मैं आप लोगों को नेक्स्ट स्लाइड में ले जाता हूँ। तो दोस्तों पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा इसका फंडामेंटल एनालिसिस करके। तो इसका अगर आप लोग करंट प्राइस देखेंगे जो कि आज का प्राइस, तो वो 11.8 रुपीज़ के आसपास में है। तो नेक्स्ट दोस्तों इसका जो ऑल टाइम हाई गया था तो वो 19.5 गया था और ऑल टाइम लो 3.03। और अभी जो इसका करंट प्राइस है वो अभी आप लोग बोल सकते हैं कि ऑल टाइम हाई और ऑल टाइम लो के बीच में है। तो नेक्स्ट दोस्तों अगर आप लोग इसका डिविडेंड यील्ड देखेंगे तो ये 0% का है। तो 0% का डिविडेंड यील्ड होना मैं आप लोग को बोलता हूँ कि पेनी स्टॉक में इतना निगेटिव पॉइंट नहीं है, क्योंकि ये स्टॉक जब ये बड़ा स्टॉक बन जाएगा तो तब ये डिविडेंड देना भी शुरू कर देगा, तो ये इतना निगेटिव पॉइंट नहीं है। नेक्स्ट दोस्तों इसका जो आर ओ सी वो 21.1% का है और आर ओ ई 18% का। तो दोस्तों पेनी स्टॉक में R O C E 21% होना और आर ओ ई 18% होना यानी बड़ा बड़ा स्टॉक जैसे आर ओ सी और आर ओ ई होना तो बहुत ही एक अच्छा बात होता है। तो अगर मैं एक पेनी स्टॉक के बारे में बोलूँ तो मिनिमम आर ओ सी होना चाहिए 10% और इसका 21% बहुत ही अच्छा है। और मिनिमम अगर मैं पेनी स्टॉक के बेसिस से बोलूँ इसका आर ओ ई 18% का है, जो कि मिनिमम 11% अच्छा माना जाता है और इसका 18% का होना बहुत ही अच्छा बात है। तो ये मुझे अच्छा लगा। तो नेक्स्ट दोस्तों इसका जो डेप्थ वो आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ पर 64 करोड़ का है, पर ये इतना निगेटिव पॉइंट नहीं है क्योंकि इसका जो मार्केट कैप वो 975 करोड़ का है। तो डेप्थ इतना होना ये भी निगेटिव पॉइंट नहीं है। नेक्स्ट दोस्तों इसका जो ई पी एस वो 0.27 रुपीज़ का है, जो कि मुझे ये निगेटिव पॉइंट लगा क्योंकि एक अगर पेनी स्टॉक के बेसिस से बोलूँ तो मिनिमम ई पी एस 4 से लेकर 5 तो होना चाहिए रुपीज़ में, और इसका 0.27 का होना मुझे बहुत ही एक निगेटिव पॉइंट लगा। तो ये था दोस्तों फंडामेंटल का मैं कुछ आप लोगों को यहाँ पर एनालाइज करके बता दिया। तो ई पी एस को छोड़ के मुझे बाकी सब ठीक ठाक लगा। तो नेक्स्ट आप लोग को बताता हूँ मैं आप लोग को अभी ये खरीदने के लायक है या फिर नहीं, तो आप लोग को सारा बात यहाँ पर इस वीडियो में पार्टिकुलर वीडियो में आप लोग को मिल जाएगा। तो इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए और साथ ही चैनल को अगर आप लोग ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही इस वीडियो को भी लाइक कीजिए। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो दोस्तों अभी हम लोग इसका करेंगे रिटर्न का एनालिसिस। तो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा इसका अगर मैं शॉर्ट टर्म के रिटर्न के बारे में बोलूँ तो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा ये 249% का इसने रिटर्न दिया। तो पेनी स्टॉक होकर शॉर्ट टर्म में इतना रिटर्न देना बहुत एक अच्छा बात है।
और इसका अगर मैं आप लोग को मिड टर्म का रिटर्न बोलूँ तो ये वन ईयर यानी शॉर्ट टर्म से भी ज़्यादा है। और मैं आप लोग को जैसे कि बोलता हूँ कि एक अच्छा स्टॉक का ये निशानी होता है कि भले ये शॉर्ट टर्म में रिटर्न कम दे, पर शॉर्ट टर्म से मिड टर्म में और मिड टर्म से लॉन्ग टर्म में रिटर्न ज़्यादा होना चाहिए। और इसका अगर हम लोग देखेंगे तो इसका शॉर्ट टर्म से मिड टर्म में रिटर्न ज़्यादा है, जो कि एक अच्छा बात है। और ये जो आप लोग देख रहे हैं ये ग्राफ में, तो ऐसे एक ग्राफ होना बहुत ही अच्छा बात होता है एक पेनी स्टॉक में। तो अभी तक तो ये मुझे ठीक लगा। और नेक्स्ट दोस्तों अगर मैं आप लोग को इसका फाइव ईयर का रिटर्न बोलूँ तो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा इसका फाइव ईयर का रिटर्न फोर सेवेंटी फाइव परसेंट कर दिया, जो कि मिड टर्म से कम है। तो ये मुझे थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट लगा। तो अभी आप लोग को ये खरीदने लायक है या फिर नहीं, और होल्डिंग आप लोग को करना चाहिए या फिर नहीं, तो मैं आप लोग को सारा बात बोल दूंगा यहाँ पर। तो इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए। और साथ ही अगर आप लोग नया है मेरे चैनल पर तो आप लोग सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस वीडियो को भी लाइक कीजिए। तो बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। नेक्स्ट दोस्तों अगर मैं आप लोग को इसका फाइनेंशियल के बारे में बोलूँ तो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा इसका जो रिवेन्यू 2021 में ये ज़्यादा है as compare to past years, तो ये मुझे अच्छा लगा। तो नेक्स्ट अगर मैं प्रॉफिट के बारे में बोलूँ तो 2021 में ये बहुत ही एक अच्छा प्रॉफिट दिया as compare to past years. तो रिवेन्यू और प्रॉफिट में मुझे ये अच्छा लगा और साथ ही नेटवर्थ भी 2021 में ज़्यादा है। तो फाइनेंशियल अगर मैं देखूँ तो ये मुझे स्ट्रॉन्ग लगा और बहुत ही अच्छा लगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो दोस्तों मैं अभी इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में आप लोग को बोलने वाला हूँ। तो दोस्तों आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा इसका जो प्रोमोटर 2019 में तो 38.9% का था, जो कि अभी बढ़कर 44% हो गया। तो प्रोमोटर बढ़ना एक अच्छा बात होता है। पर दोस्तों साथ ही आप लोग को यहाँ पर ये देखने को भी मिलेगा कि जो एफ आई फॉरेन इंस्टीट्यूशन वो 2021 के सितंबर का जो क्वार्टर का रिजल्ट दिया था तो उसमें इन्वेस्ट किया था, तो दिसंबर में वो लोग ने सेल कर दिया। तो नेक्स्ट अगर मैं आप लोग को बोलूँ दोस्तों इसका जो पब्लिक यानी रिटेलर, तो रिटेलर 61% था 2019 का मार्च में, जो कि अभी कम हो गया, 58% हो गया। तो दोस्तों पब्लिक का कम होना ये इतना निगेटिव पॉइंट नहीं है, पर प्रोमोटर का ज़्यादा होना एक पॉजिटिव पॉइंट होता है। और इसका पॉजिटिव पॉइंट ये है कि प्रोमोटर पहले से बढ़ गया, पर साथ ही एक निगेटिव पॉइंट भी ये है कि एफ आई ने जो 0.58 का इन्वेस्ट किया था सितंबर के क्वार्टर में, तो वो लोग ने इसमें सेल कर दिया। तो इसकी वजह से इसका जो प्राइस वो अभी डाउन ट्रेंड में आप लोग को देखने को मिलेगा। तो मैं आप लोग को बता दूंगा कि आप लोग को अभी क्या करना है, जो लोग इसको ऑलरेडी खरीद के रखा है आप लोग को होल्ड करना चाहिए या फिर नहीं। तो मैं आप लोग को साथ ही जो नया इन्वेस्टर है तो वो लोग अभी बाय करना चाहिए या फिर नहीं, मैं आप लोग को सारा बात बोल दूंगा। तो इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आप लोग को बोला था कि मैं इसका कुछ गुड न्यूज़ और कुछ बैड न्यूज़ के बारे में बोलूँगा। तो इसका गुड न्यूज़ ये है कि ये जो कंपनी ये गुड प्रॉफिट ग्रोथ दिया ओवर लास्ट फाइव ईयर्स, जो कि 22.80% का दिया, तो ये एक बहुत ही अच्छा बात है। तो दोस्तों यहाँ पर जो फर्स्ट और जो सेकंड कॉन्स दिया हुआ है यानी निगेटिव बात दिया हुआ है, तो ये इतना भी निगेटिव पॉइंट नहीं है, क्योंकि दोस्तों देखिए जो पहले में ये बोला कि डिविडेंड पे आउट नहीं दे रहे, पर पेनी स्टॉक में डिविडेंड नहीं देना ये इतना निगेटिव पॉइंट नहीं होता। आप लोग को ऑलरेडी फर्स्ट में फंडामेंटल एनालिसिस करते समय मैं आप लोग को बोल ही चुका हूँ। तो नेक्स्ट अगर इसका आर ओ ई के बारे में बोलूँ तो यहाँ पर हाँ इसका जो प्रॉफिट जितना हुआ जो थ्री इयर्स में वन थाउज़ेंड प्लस रिटर्न दिया इसने परसेंटेज में। तो इसका थ्री इयर्स में जितना रिटर्न दिया तो उससे इसका आर कम है। पर दोस्तों, इसका पेनी स्टॉक के बेसिस से अगर मैं बोलूँ तो ये आर में बहुत ही ठीक है। तो आप लोग को ये दोनों पॉइंट इतना निगेटिव पॉइंट नहीं है, मैं बोलना चाहूँगा। तो नेक्स्ट दोस्तों, इसका जो तीन नंबर पॉइंट है earning include and another income of ten point zero nine crore तो ये थोड़ा सा एक निगेटिव पॉइंट है। तो नेक्स्ट दोस्तों डेप्टर डेज़ है increase from eighty nine to one hundred eleven days तो डेप्टर का जो डेज़ ये थोड़ा सा बढ़ गया। तो ये भी एक निगेटिव पॉइंट है। तो दोस्तों फ़र्स्ट और सेकंड को छोड़ के बाकी थर्ड और फोर्थ मुझे ये निगेटिव पॉइंट लगा। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ़। दोस्तों, अगर आप लोग यहाँ पर क्वार्टरली रिज़ल्ट के बारे में मैं आप लोग को बोलूँ तो इसका आप लोग को प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखने को मिलेगा कि इसका लगातार कम हो रहा है, जो कि 7.30 था सितंबर के क्वार्टर में, और अभी ये 5.99 का है, ये रिसेंट क्वार्टर में। तो ये एक निगेटिव पॉइंट है, और नेट प्रॉफिट वो भी कम हो गया। तो दोस्तों ईपीएस जो कि रुपीस में होता है, ये भी आप लोग बोल सकते हैं कि ये भी कम है सितंबर के क्वार्टर के रिगार्डिंग और ये भी एक निगेटिव पॉइंट है इसका क्वार्टरली रिज़ल्ट के बेसिस से। तो नेक्स्ट दोस्तों, अगर मैं आप लोग को इसका बैलेंस शीट के बारे में बोलूँ तो रिजर्व्स और बोरोइंग्स बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, मैं जैसे कि आप लोग को बोलता हूँ। तो रिजर्व्स बढ़ना चाहिए और बोरोइंग्स कम होना चाहिए। और अगर आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो रिजर्व्स तो ठीक है, बढ़ रहा है, पर साथ ही इसका बोरोइंग्स भी बढ़ रहा है। तो ये एक निगेटिव पॉइंट है, बोरोइंग्स कम होना चाहिए। तो इसका जब ये बोरोइंग्स कम हो जाएगा तो ये एक साइन हो गया कि ये फंडामेंटली बहुत ही अच्छा होने वाला है, इसका ईपीएस भी अच्छा होने वाला है और साथ ही ये स्टॉक का प्राइस भी बहुत ही ऑल टाइम हाई को भी क्रॉस करने वाला है। तो मैं आप लोग को इसका प्राइस टारगेट भी बना के दूँगा इसका वीडियो। तो इसके लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरा प्राइस टारगेट का वीडियो आप लोग को मिल सके। तो नेक्स्ट दोस्तों, अगर आप लोग इसका नेट कैश फ्लो देखेंगे तो ये निगेटिव में है, जो कि मार्च का क्वार्टर में। तो ये मुझे एक निगेटिव पॉइंट लगा। तो दोस्तों, मैंने ऑलरेडी स्टॉक के बारे में आप लोग को एनालाइज करके बता दिया। तो अभी आप लोग को क्या करना चाहिए, देखिए, अगर आप लोग नया इन्वेस्टर है और आप लोग एक ऐसे पेनी स्टॉक ढूंढ रहे हैं जो कि फार्मा का कंपनी में जो मैन्युफैक्चर करता है मेडिसिन, तो ऐसे अगर आप लोग को कंपनी चाहिए तो दोस्तों देखिए, ये जो स्टॉक है वो अभी आप लोग को और गिरता हुआ देखने को मिलेगा। तो अभी तो मैं आप लोग को ये सजेस्ट नहीं करूँगा खरीदने के लिए। और पेनी स्टॉक में हम लोग को हमारा जो एक्स्ट्रा पैसा होता है वो ही हम लोग को इन्वेस्ट करना चाहिए, जो कि मैं मेरे पहले वीडियो से ही मैं आप लोग को बोलता हूँ। तो इसलिए अगर आप लोग के पास एक्स्ट्रा मनी है तो आप लोग बचा के रहिए। कब खरीदना है इसको मैं आप लोग को बोल दूंगा। और अगर आप लोग सेफ जाना चाहते हैं और एक सेम कंपनी चाहिए आप लोग को, पर सेफ रिटर्न भी चाहिए साथ ही, जो आप लोग को रिटर्न भी सेफ दे, तो आप लोग इन टॉप थ्री में से कोई भी एक स्टॉक आप लोग खरीद सकते हैं। आप लोग को short term, mid term, long term तीनों में आप लोग को अच्छा रिटर्न देगा। तो मैं आप लोग को अभी ये खरीदने का सजेशन नहीं दूंगा। तो जो ऑलरेडी इसमें इन्वेस्ट करके रखा है तो आप लोग को अभी क्या करना चाहिए देखिए। तो दोस्तों ये जो प्राइस गिर रहे है ये इसका फर्स्ट टाइम नहीं है गिरना। तो पेनी स्टॉक में ऐसे प्राइस डंप पंप होते रहते। और इसका जो मैंने आप लोग को बोला जो एफआई का जो सेलिंग करना 0.58% का दिसंबर के क्वार्टर में, तो इसके वजह से भी ये जो स्टॉक का प्राइस ये गिर रहा है, आप लोग को गिरने का देखने को मिलेगा। तो ये भी एक बात है कि इसका प्राइस गिर रहा है। तो अगर आप लोग को इस कंपनी में विश्वास है और आप लोग लॉन्ग टर्म में आप लोग इसको होल्डिंग करना चाहते हैं तो आप लोग ऑब्वियसली इसको होल्ड कीजिए, क्योंकि ये कंपनी जो है ईपीएस में मुझे सिर्फ कम लगा, बाकी आरओई आरओसी में मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा फंडामेंटली। तो अगर आप लोग लॉन्ग टर्म में जाना चाहते हैं तो आप लोग इसको होल्ड कर सकते हैं बिना कोई टेंशन के। पर अगर आप लोग शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए इसको खरीदा था आप लोग ने और अभी आप लोग फंस गए, तो आप लोग को अभी क्या करना चाहिए देखिए दोस्तों। तो दोस्तों देखिए, अभी तो आप लोग को अगर लॉस हो रहे तो आप लोग अभी होल्ड करना पड़ेगा, क्योंकि आप लोग अगर अभी निकालेंगे तो आप लोग को ऑब्वियसली लॉस होगा। तो जब ये प्राइस थोड़ा सा भी अगर पंप हो तो आप लोग सेल करके निकल जाना, क्योंकि दोस्तों देखिए मैं आप लोग को बोलता ही हूँ कि पेनी स्टॉक में सिर्फ हम लोग को एक्स्ट्रा पैसा डालना चाहिए, जो हम लोग को अगर लॉस भी दे तो इतना टेंशन ना हो निकालने का, क्योंकि ये हम लोग अगर लॉन्ग टर्म के लिए रुकेंगे तो ये ऑब्वियसली प्रॉफिट बन जाएगा ये पैसा। तो ये कंपनी इतना बुरा नहीं है, मैंने ऑलरेडी आप लोग को बता दिया इसको एनालिस करके। तो मुझे ये फंडामेंटली हो चाहे फाइनेंशियल के रिगार्डिंग में हो, ये मुझे अच्छा लगा, ये ठीक लगा। और दोस्तों मैं आप लोग को बहुत ही जल्दी इसका प्राइस टारगेट भी वीडियो का लाऊंगा इस स्टॉक के रिगार्डिंग। तो इसलिए आप लोग अगर नया है मेरे चैनल पे तो आप लोग सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन मिल सके। और साथ ही अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिए। और दोस्तों अभी आप लोग को सेल करना, पैनिक सेल नहीं करना है। मैं आप लोग को यह सजेस्ट करूँगा कि आप लोग को पैनिक सेल नहीं करना है। ये स्टॉक आप लोग देख पाएंगे कि ये गिरता हुआ फिर उठता है, ये गिरेगा फिर उठता है। तो स्टॉक में दाम होना पड़ता है पंप होने के लिए, तो आप लोग को ये समझना है। और आप लोग को सिर्फ एक्स्ट्रा मनी ही इसमें पेनी स्टॉक में डालना है ताकि आप लोग को इतना टेंशन भी ना हो निकलने का, लॉस होने के बाद भी। तो इसलिए आप लोग इस कंपनी में अगर आप लोग लॉन्ग टर्म जाना चाहते हैं तो ऑब्वियसली आप लोग होल्ड कीजिए। और अगर आप लोग शॉर्ट टर्म के लिए आप लोग को प्राइस टारगेट में मैं आप लोग को बोल दूंगा कि आप लोग को कब आप लोग निकाल सकते हैं पैसा। तो अभी तो मुझे ये दाम भी देखने मिल रहे हैं रिसेंट डेज में, तो ये कब तक जा सकते हैं पंप, ये कब तक उठ सकते हैं ये स्टॉक, मैं आप लोग के लिए डेडिकेटेड वीडियो एक बना दूंगा। और सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन मिल सके और साथ ही वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो thank you दोस्तों, ऐसी वीडियो को देखने के लिए लाइक के सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।